नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां पे हम बात करने वाले हैं 2023 टाटा योद्धा 1700 के बारे में। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके कंप्लीट फीचर्स बताने वाला हूं, एक्सटीरियर के भी, interior के भी, कितना बड़ा आपको इसके अंदर इंजन मिलता है, क्या उसका यहाँ पे आपको जो वारंटी पीरियड है वो मिलता है, कितनी इसकी Payload Capacity है, क्या ये माइलेज निकालता है, कितनी इसकी कीमत है, हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पे डिटेल्ड में बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं Payload Capacity के बारे में। जैसे कि इसका नाम है योद्धा 1700, तो इसकी जो आपको Payload Capacity मिलती है वो भी आपको 1700 केजीज की मिलती है। 2.2 लीटर का Varicor intercool turbo charge BS6 phase two DI engine आपको इसके अंदर मिलता है। 100 एचपी की पावर निकालता है, 250 एनएम का टॉर्क। सबसे पहले बात करते हैं इसकी फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। फ्रंट में आपको यहाँ पे हेलोजन जो हेडलाइट्स हैं वो मिलती हैं, जिनका थ्रो आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। और फ्रंट में जो आपको यहाँ पे नीचे की साइड आप देख सकते हैं लाइट्स जो हैं वो दी गई हैं, यानी कि आप कह सकते हैं डीआरएल्स आपको मिलते हैं। और 210 mm की आपको इसके अंदर जो Ground Clearance है वो मिलती है, जो कि काफ़ी कमाल की Ground Clearance है। फ्रंट में जो आपको बम्पर मिलता है ये आयरन बम्पर है, तीन पार्ट्स में इसको यहाँ पे दिया गया है। Two one five by seventy five R sixteen आपको यहाँ पे रेडियल टायर्स जो हैं वो मिलते हैं। फ्रंट के दोनों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक दिए गए हैं और रियर टायर में आपको मिलते हैं ड्रम ब्रेक्स। तो Tyre Profile आपको काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे देखने को मिलती है। फेंडर के ऊपर आपको जो इंडिकेटर है वो मिलता है। योद्धा 1700 की ब्रांडिंग हो रखी है और काफ़ी बड़े साइज़ के जो साइड मिरर्स हैं यानी कि ओ आर वी एम्स वो आपको मिलते हैं और ब्लैक कलर की फिनिशिंग में ही डोर हैंडल्स। ड्राइवर साइड अगर सीट की हम बात करें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं योद्धा 1700 की ब्रांडिंग हो रखी है। फुट स्टेप आपको दिया गया है ताकि आप ईजिली से ड्राइवर अंदर जा सके, बाहर आ सके। और अब हम बात करेंगे इसकी चेसी के बारे में, क्योंकि फुल बॉडी में अभी ये योद्धा हमारे सामने नहीं है, ये चेसी यहाँ पे है और काफ़ी अच्छी खासी जो लेंथ है वो यहाँ पे आपको इसके अंदर मिलती है। 34 डिग्रीज की जो ग्रेडेबिलिटी है वो यहाँ पे इसके अंदर दी गई है। पीछे देखने के लिए भी आपको एक ग्लास एरिया दिया गया है ताकि आप अंदर से बैठे हुए देख सकें कि पीछे लगेज वगैरह ठीक ठाक इसके अंदर रखा हुआ है या नहीं रखा हुआ है। जो रियर के आपको यहाँ पे टायर्स मिलते हैं इनके अंदर आपको ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। सेम प्रोफाइल के टायर हैं two one five by seventy five R sixteen. Apollo के जो टायर्स हैं वो ये यहाँ पे दिए गए हैं। और जो स्पेयर व्हील है वो भी आपको सेम प्रोफाइल का ही यहाँ पे इसके अंदर दिया गया है। डायमेंशंस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको इसकी लेंथ मिलती है 8.7 फीट, जो विड्थ है वो 6 फीट की यहाँ पे विड्थ आपको मिलती है। हेलोजन आपको इसके अंदर जो टेल लाइट्स हैं वो देखने को मिलती हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका डीजल फ्यूल टैंक। इसके अंदर आपको यहाँ पे 52 लीटर्स का पॉलीमर डीजल टैंक मिलता है। कोई भी यूरिया वगैरह इसके अंदर आपको डालने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि डीईएफ इस व्हीकल के अंदर नहीं डलता है। और ये इसका डीजल फ्यूल टैंक यहाँ पे आपको मिलता है और वो वहाँ पे नीचे एग्जॉस्ट टिप जो है वो दे रखी है।
अब बात करते हैं इसके रियर के सस्पेंशंस के बारे में। तो यहाँ पे आपको इसके अंदर जो है वो innovative two stage semi elliptical leaf spring suspension मिलते हैं, जिसके अंदर आपको नाइन लीव्स मिलते हैं, यानी कि जो कमानी है वो नाइन कमानी इसके अंदर मिलती है, नौ कमानी। यहाँ पर आपको रिवर्स में जो पार्किंग सेंसर्स हैं वो मिलते हैं। टोटल चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स जो हैं वो आपको यहाँ पे टाटा योद्धा 1700 के अंदर देखने को मिलते हैं। बात करें अगर हम इसके फ्रंट के सस्पेंशन के बारे में, तो यहाँ पे आपको फ्रंट में रिजिड सस्पेंशन दिए गए हैं। Semi elliptical leaf spring suspension है जो कि सिक्स लीफ के साथ आते हैं, यानी कि छः जो कमानी है वो आपको मिलती है। और अब बात करते हैं interior के फीचर्स के बारे में। तो ये इसका ड्राइवर साइड डोर है, कंप्लीटली ब्लैक कलर की फिनिशिंग दी गई है। विंडो को आप रोल अप रोल डाउन कर सकते हैं मैनुअली, डोर ओपनर हो गया। और नीचे की साइड यहाँ पे भी आपको छोटा मोटा सामान इसके अंदर रख सकते हैं। इस तरीके की फिनिशिंग आपको यहाँ पे interior की मिलती है देखने में, बिल्कुल आपको ऐसा फील कराता है जैसा कि आप टाटा सफारी के अंदर आ गए हैं। जो पुरानी टाटा सफारी डाइकोर आती थी, सेम उसी तरीके की लुक्स है यहाँ पे। यहीं पे आपको हेडलाइट लेवलर, इको मोड का जो ऑप्शन है वो आपको देखने को मिलता है। ये सबसे सही चीज़ है। अगर आप बिना लोड के चला रहे हैं तो आराम से इको मोड पे चलाएं। ये इसके हैंड ब्रेक हो गई, ये इसकी जो ड्राइवर साइड सीट है वो हो गई, आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हैं। और साथ के साथ रिक्लाइन एंगल, फ्रंट की दोनों सीट्स में दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं, सीट बेल्ट वगैरह हर एक चीज़ यहाँ पे इसके अंदर दी गई है। सेफ्टी का भी पूरा ख्याल जो है वो यहाँ पे टाटा योद्धा 1700 के अंदर दिया गया है। टिल्ट एडजस्टेबल आपको इसके अंदर स्टीयरिंग मिलता है और यहाँ पे आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। लेफ्ट हैंड साइड पर आपको स्पीडोमीटर, राइट हैंड साइड पर आपको आरपीएम मीटर, टाइम ये दिखाता है, ट्रिप ए ट्रिप बी, इसके अंदर कितना डीजल है वो सभी इन्फॉर्मेशन ये यहाँ पे आपको दिखाता है। और आप देख सकते हैं काफ़ी सही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो यहाँ पे है। यहाँ पे आपको इसके अंदर कोई भी इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिलता है। हैजार्ड लाइट का बटन आपको सेंटर में दिया गया है, ना ही आपको इसके अंदर एसी मिलता है। एक यूएसबी पोर्ट जो है वो आपको मिलता है। इसके अंदर आप पेन ड्राइव वगैरह या यूएसबी केबल वगैरह लगा के अपना फ़ोन चार्ज कर सकते हैं। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर ये यहाँ पे व्हीकल है। को ड्राइवर साइड आपको डबल ग्लोव बॉक्स दिया गया है, एक ऊपर की साइड और एक नीचे, जिसको आप लॉक भी कर सकते हैं। और अच्छी खासी जो स्टोरेज है वो यहाँ पे टाटा योद्धा 1700 के अंदर जो है ग्लोव बॉक्स में दी गई है। तो ये काफ़ी प्रैक्टिकल चीज़ें इसके साथ यहाँ पे interior में आपको मिलती हैं। फिक्स आपको जो ग्रैब हैंडल्स हैं वो मिलते हैं। रूफ में आपको जो हेलोजन लाइट है वो मिलती है। ये नाइट के टाइम पे काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। मैनुअल आपको यहाँ पे आईआरवीएम दिया गया है, यानी कि day night rear view mirror भी आपको मिलता है। और ड्राइवर साइड आपको सनवाइजर के अंदर जो है वो टिकट होल्डर का जो स्पेस है वो मिलता है। जब आप इसकी ड्राइवर साइड सीट पे बैठते हैं तो जो इसका बोनट है वो क्लियरली आपको विजिबल होता है। तो ये भी एक काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पे इस व्हीकल के अंदर जो है वो दी गई है दोस्तों। अब बात करते हैं इसके ग्रोस वेट के बारे में। 3490 केजी का इसका आपको ग्रोस वेट मिलता है और जो कर्व वेट मिलता है वो मिलता है 1790 केजी का।
इंजन ऑयल चेंज इंटरवल जो है वो इसका बीस हज़ार किलोमीटर पे है और जो वारंटी है इसकी वो तीन लाख किलोमीटर की तीन साल तक की आपको वारंटी मिलती है। सिटिंग कैपेसिटी आपको मिलती है डी प्लस वन और अगर मैं माइलेज की बात करूं तो 13 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज सिटी के अंदर और हाईवे के ऊपर 15 किलोमीटर पर लीटर का जो माइलेज है वो ये आपको देता है। एक्स शोरूम कीमत है इसकी 10 लाख रुपए से लेके दस लाख चालीस हज़ार रुपए तक, क्योंकि योद्धा 1.7 के अंदर आपको एसी और नॉन एसी वेरिएंट जो है वो देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों कंप्लीट फीचर्स जो है वो मैंने यहाँ पे आपको टाटा योद्धा 1700 BS6 phase 2 के दिखा दिए हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.